स्वागत है दोस्तों आपके इस YouTube channel में। इस वीडियो में हम जानेंगे समताप मंडल, जिसको अंग्रेजी में हम Stratosphere बोलते हैं, वो क्या होता है, किसे कहते हैं। जो हमारी पृथ्वी है, ये हमारी पृथ्वी है, इसके चारों ओर जो वायुमंडल है इसको हमने कई परतों में बांट रखा है। तो दूसरे नंबर की जो परत है उसको हम बोलते हैं समताप मंडल, और सबसे नीचे आती है क्षोभ मंडल। तो जो क्षोभ मंडल के ऊपर की जो परत है वही समताप मंडल कहलाता है। और ये जो परत होती है ये काफ़ी ज़्यादा स्थिर होती है, यहाँ पर कोई भी ऐसी कोई खास एक्टिविटी नहीं होती है वायुमंडल की, बहुत कम यहाँ पर बादल बनते हैं थोड़े बहुत, और मौसम संबंधी घटनाएं भी यहाँ पर नहीं होती हैं, यानी कि जो बारिश होती है, आंधी आती है, बादल बनते हैं, ये सब जो है इससे नीचे ही हो जाता है। सरल शब्दों में कहें तो समताप मंडल क्षोभ मंडल के ऊपर की वह हवा की परत है जहां मौसम का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, और यहां पर ओजोन परत स्थित है। समताप मंडल की कुछ विशेषताओं की बात करें तो ऊंचाई की बात करते हैं। क्षोभ मंडल के ऊपर लगभग 50 किलोमीटर तक ये फैली है, यानी कि जो हमारी पृथ्वी है उसके ऊपर अगर हम लगभग 20 किलोमीटर तक जाएंगे तो पहले आएगा क्षोभ मंडल, और उसके ऊपर अगर 50 किलोमीटर तक हम जाएंगे तो जो बीच वाली ये परत है इसी को हम समताप मंडल बोलते हैं। तापमान की बात करें तो क्षोभ मंडल के विपरीत समताप मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान बढ़ता है, यानी इसका मतलब क्या होगा, जैसे यहाँ पर जो नीचे की लेयर है, जितना हम ऊपर जाएंगे उतना ज़्यादा टेम्परेचर जो है नीचे जाएगा, यानी कि ठंड बढ़ती जाएगी। लेकिन जो समताप मंडल है इसमें इसका उल्टा हो जाएगा, जितना हम ऊपर जाएंगे गर्मी बढ़ती जाएगी। और इसका कारण होता है ओजोन परत। ओजोन परत के बारे में हमें पता है, जो सूर्य है वहाँ से जो खतरनाक पैराबैंगनी किरणें निकलती हैं उनको अपने अंदर अवशोषित कर लेती है। अवशोषित करने के कारण क्या होता है, गर्मी पैदा होती है। तो इसी वजह से यहाँ पर गर्मी होने के कारण जितना हम ऊपर जाते जाते हैं उतनी ज़्यादा हमें गर्मी लगेगी, इसलिए यहाँ पर ये उल्टा काम करता है। क्षोभ मंडल में क्या होगा, जितना हम ऊंचे जाएंगे उतना ज़्यादा ठंड लगेगी, लेकिन 20 किलोमीटर के बाद जब हम जितना ज़्यादा ऊपर जाते जाएंगे उतना ज़्यादा हमें गर्मी महसूस होती जाएगी, और ये कारण होता है ओजोन परत के कारण। वायुमंडलीय दबाव की बात करें तो क्षोभमंडल की तुलना में समताप मंडल में वायुमंडलीय दबाव बहुत कम होता है। मौसम संबंधी घटनाएं भी यहाँ पर नहीं होती हैं, इसलिए जो वायु की धाराएं होती हैं वो खासकर स्थिर रहती हैं। और इसी कारण से जो एरोप्लेन होते हैं, हवाई जहाज होते हैं, वो इसी मंडल के अंदर उड़ाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर वायु जो है इतनी तेज़ नहीं होती है, बिल्कुल स्टेबल होता है वातावरण, तो इसलिए वो यहाँ से आसानी से उड़ सकते हैं। तो यही था दोस्तों समताप मंडल के बारे में। वीडियो पसंद से लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.